Welcome to best notes tutorial. और आज हम बात कर रहे हैं समास के बारे में। तो थोड़ी सी हम प्रैक्टिस करेंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम पिछली वीडियो आप लोगों को दे चुके हैं पर्यायवाची के बारे में, और उससे पहले अगर हिंदी की क्लासेस के बारे में बात की जाए तो समास और संधि की आ, बड़ी डिटेल वीडियो आप लोगों को बताई गई थी या दे दी गई थी पहले। तो अब हम सीधे सीधे आप लोगों ने रिक्वेस्ट किया था हिंदी सब्जेक्ट के लिए, तो हम कर रहे हैं कुछ प्रैक्टिस, और मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे लिखने वाला हूँ कुछ सामासिक पद, और आप लोगों को उसका विग्रह देखना है और समास आप लोगों को बताना है। तो थोड़ा सा मैं आप लोगों को टाइम दूंगा, उसके बाद मैं आपको आंसर बताऊंगा, तो इससे आप लोगों की प्रैक्टिस हो जाएगी। तो पहला वर्ड आप लोगों के लिए है गगनचुंबी। गगनचुंबी जो है उसका आप लोगों को बताना है कि इसमें समास कौन सा है। गगनचुंबी जो है उसमें समास आप लोगों का कौन सा है। और दूसरा वर्ड है आप लोगों का गाड़ी घोड़ा। गाड़ी घोड़ा, तो गाड़ी घोड़ा और गगनचुंबी दो शब्द हो गए आप लोगों के पास में। तो गगनचुंबी है गगन को चूमने वाला। तो यहाँ पे जब भी इस तरह का कोई अगर को के लिए से इस तरह का कोई वर्ड आता है तो सीधे सीधे वो आपका तत्पुरुष होता है। लेकिन तत्पुरुष समास में तब थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है ढूंढने में या बताने में, अगर इसको और इन डेप्थ पूछा जाए। जैसे कि यहाँ पर पूछा गया है आ, कि गगनचुंबी का कौन सा इसमें समास है और द्विगु तत्पुरुष समास में कौन सा समास है, तो ये आपका द्वितीय तत्पुरुष का उदाहरण है गगनचुंबी, क्योंकि इसमें को शब्द आया हुआ है। नेक्स्ट है आप लोगों का गाड़ी घोड़ा। गाड़ी घोड़ा, गाड़ी और घोड़ा। तो जब भी कोई अगर आपको सेंस आता है और का यहाँ पर और आपका हाइफन आप लोगों को दिखाई देता है तो हम बोलेंगे 99% वो द्वंद्व समास का ही उदाहरण होता है। अब मैंने 99% इसलिए कहा है क्योंकि जब आप आगे चलेंगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि मैंने ऐसा क्यों कहा। ग्रामोद्धार, ग्रामोद्धार का मतलब क्या होता है? पहले तो सबसे पहले कई लोग जिनको हिंदी बहुत अच्छे समझ नहीं आती होगी, उन लोगों को समझ में ही नहीं आ रहा होगा ग्रामोद्धार। तो ग्रामोद्धार मीन्स ग्राम का उद्धार, ग्राम का उद्धार। इसमें आप लोगों का कौन सा है, क्योंकि का का सेंस है, तो ग्रामोद्धार जो है वो षष्ठी तत्पुरुष का आपका उदाहरण है। अब आता है गिरिधर। गिरिधर, गिरिधर का मतलब होता है गिरि को धारण करने वाला, मीन्स पहाड़ को धारण करने वाला। उसको हम क्या कहेंगे कि जब भी इस तरह का अन्य पद प्रधान हम बोलते हैं इस समास में, तो अन्य पद प्रधान अगर कोई शब्द होता है उसमें मीन्स कहने का मतलब अगर हम शॉर्ट में बोले या थोड़ा इजी लैंग्वेज में बोले, पूरा टिपिकल ग्रामर की लैंग्वेज में ना बोले, तो जब हमें क्या होता है किसी वर्ड का मीनिंग जो होता है आ, उसका मीनिंग निकलकर किसी और का सेंस निकलता है। जैसे गिरिधर मीन्स पहाड़ को धारण करने वाला, गिरी को धारण करने वाला कौन है? वो है भगवान श्री कृष्ण। तो भगवान श्री कृष्ण मीन्स अन्य पद प्रधान हो जाता है, तो अन्य पद या अन्य मीनिंग निकल कर आता है वहाँ पे, तो उसे हम कहेंगे बहुव्रीहि, ठीक है। और एक और मैं आप लोगों को ट्रिक बता देता हूँ कि समास अगर आप लोगों को याद नहीं हो रहे हैं या आप अन्य पद प्रधान, द्वितीय पद प्रधान, द्वितीय पद के विशेषण वगैरह वगैरह, इस तरह से आप लोग ग्रामेटिकल लैंग्वेज को अगर नहीं समझ पा रहे हैं तो फिर भी आपको एग्जाम तो निकालना ही है। तो अगर समास आ जाता है आप लोगों को तो एक तरीका ये है कि आप जितने समास हैं उनके एक एक उदाहरण लिख लीजिए। जैसे मैंने यहाँ पे तत्पुरुष का लिख लिया, द्वंद्व का लिख लिया, ठीक है, और नीचे हो गया, ये भी आपका तत्पुरुष का ही है, ठीक है, तत्पुरुष, और बहुव्रीहि का हो गया। इसी तरह से आपको चार पांच क्या कर लेने हैं, उदाहरण लिख लेने हैं। और जब आप इस तरह के उदाहरण एक एक को याद करेंगे तो उससे रिलेटेड आप लोगों को क्या कर लेना है, उसको मैच कर लेना है। जैसे गगनचुंबी से जैसा कोई अगर शब्द मिलता है आपको, को, के लिए, से, इस तरह का, तो तत्पुरुष होगा आपका। अगर हाइफन वाला कोई वर्ड आता है और उसका सेंस अगर और से लेकर चल रहा है तो आपका द्वंद्व समास हो गया। और गिरिधर, गिरिधर में अन्य पद अगर उसका कोई और मीनिंग भी निकलता है, जैसे मैंने कहा दशानन, तो दशानन किसको, आ, रावण का उसका मीनिंग निकलता है। या मैंने कहा गजानन, ठीक है, मैंने खुद उस टाइम पे याद किया था गजानन, तो गजानन गणेश भगवान का नाम है, तो यहाँ पे अन्य मीनिंग निकल रहा है तो वो क्या होगा आपका बहुव्रीहि। और क्योंकि मुझे उस टाइम पे याद नहीं होता तो मैंने सीधे सीधे कर लिया था, गजानन की बहू, गजानन की बहू, गजानन की बहू, इस तरह से बोल बोल के उसे याद कर लिया था, तो मुझे याद हो गया था। तो आप लोग भी इस तरह से कर सकते हैं। अब एक उदाहरण अन्य समास का ले लेते हैं, वो है आपका चंद्रवदन। चंद्रवदन, ठीक है। अब इसमें क्या है कि विशेषता की बात होती है जब इस तरह का कोई रहेगा, ठीक है। अगर जो प्रथम पद होगा, ये पहला वाला, पहला वाला जो पार्ट होगा वो दूसरे वाले को बताएगा, मीन्स ये एडजेक्टिव की तरह काम करता है, विशेषण की तरह काम करता है। तो चंद्रबदन जब हमने बोला चंद्रमा के समान बदन, तो इसमें होगा आपका कर्मधारय। तो कर्मधारय में क्या होता है, वो विशेषता बताता है। जैसे कर्मधारय का ही एक और उदाहरण ले लेते हैं। जैसे मैंने कहा बहुत इजी है ये वाला, तो चरण कमल, ठीक है। तो चरण कमल में क्या हो रहा है, कमल जो है वो किसकी तरह है, चरण की तरह है, तो ये आप लोगों का क्या हो जाएगा, कर्मधारय हो जाएगा। तो इतने आप लोग याद कर लीजिए। इसके अलावा एक और है जो कि है आपका अव्ययी भाव। अब अगर आपको अव्ययी भाव करना है तो अव्ययी भाव को ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल पड़ेगा आप लोगों के लिए, जिसके लिए जिसको बिल्कुल समास समाज में नहीं आते उसके लिए भी ट्रिक बता देता हूँ कि इन केस आप दिनानुदिन, इस तरह का कोई एक वर्ड आ गया दिनानुदिन, ठीक है, तो आप देखिए दिनानुदिन में मीन्स दिन प्रतिदिन इसका मीनिंग होता है दिनानुदिन का, अगर हिंदी में मीनिंग देखा जाए। और दिनानुदिन में क्या हो रहा है कि ना तो ये देखिए विशेषता भी नहीं बता रहा है, तो इसका मतलब ये कर्मधारय नहीं है, और दिनानुदिन का कोई अन्य मीनिंग भी नहीं निकलेगा। आ, जैसे यहाँ पे श्री कृष्ण निकल रहा था गिरिधर, तो ये आपका बहुव्रीहि भी नहीं है, और इसमें का के की वगैरह भी नहीं आ रहा, तो ये तत्पुरुष नहीं होगा, और और भी वर्ड इसमें नहीं बन रहा है, ठीक है, तो ये द्वंद्व नहीं होगा, तो आप कहीं ना कहीं उसे क्या लिखेंगे, अव्ययी भाव होगा। तो अगर इस तरह का कोई वर्ड आप लोगों को मिल जाता है, ठीक है, तो आप लोगों को थोड़ा सा इस तरह से रीजनिंग बिठा के कर लेना है। और जब भी आप प्रैक्टिस करें तो साथ में पेन और नोटबुक लेके बैठें। अब अगर आप लोगों ने इतना जो है नोट डाउन कर लिया है तो समास कहीं ना कहीं आप लोगों की तैयारी आ, हो जाएगी, अच्छी तैयारी हो जाएगी, चीज़ों को समझ के आप लोग कर रहे हैं। तो अब आ जाते हैं, एक वर्ड है आप लोगों के लिए चतुरानन, ठीक है, यहाँ पे चतुरानन वर्ड लिख लेता हूँ, चतुरानन, ठीक है। चतुरानन क्या होता है, चार हैं आनंद जिनके, वो कौन है आपके ब्रह्मा, तो फिर वही दूसरा मीनिंग निकला है, तो हमारा क्या होगा, उसे हम कहेंगे बहुव्रीहि समास। एक और है इस तरह का वर्ड देखिए, चवन्नी। चवन्नी, चवन्नी, क्योंकि मैंने ऊपर एग्जाम्पल नहीं लिखा था, वहीं पर एक एग्जाम्पल लिख लेता हूँ जिससे कि आप लोगों को याद रहेगा, क्योंकि यहाँ पे द्विगु समास का उदाहरण मैंने आप लोगों को नहीं दिया था और मैंने प्लान यही किया था कि आप लोगों को फर्स्ट में सभी के उदाहरण दे दूंगा। तो चवन्नी वर्ड में क्या हो रहा है कि जब ग्रुप की बात आएगी, ठीक है, जब ग्रुप की बात आती है तो ग्रुप की बात, ग्रुपिंग जहाँ पे होती है उसे हम द्विगु समास कहते हैं, द्विगु समास। अब द्विगु समास के और अगर हम उदाहरण देख लें तो वो चौपाया या चौराहा वर्ड आ जाते हैं, ठीक है। तो कहीं पे जैसे अब मैं यहाँ पे बता देता हूँ, जैसे चवन्नी है तो चवन्नी एक्चुअली किससे है, चार आने का ग्रुप होता है, चार आने का ग्रुप को हम क्या कहते हैं, चवन्नी कहते हैं। तो ये आपका क्या बन जाएगा, द्विगु समास बन जाएगा। अगर मैं एक उदाहरण और ले लेता हूँ, इसको बताइए, जैसे चौराहा आ गया तो चौराहा क्या होगा, चौराहा में आप लोगों का कौन सा होगा, तो ये भी आप लोगों का क्या है, ग्रुप है। किस चीज़ का ग्रुप है ये आप लोगों का, ये आपका ग्रुप है चार, हाँ, मीन्स चार रास्तों का क्या है, ये एक जगह जब मिलती है ग्रुप बन जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, चौराहा कहते हैं। जैसे चौपाया बोले हम, चार पाँव वाला, ठीक है। तो इसमें नंबर तो आता ही है, ठीक है। आ, नंबर अगर आ रहा है और उसका अन्य मीनिंग नहीं निकल रहा तो वो द्विगु समास होता है। कई बार हम कंफ्यूजन भी हो जाते हैं। आ, जैसे मैंने कहा दशानन, दशानन, तो अब इसमें हम बोलेंगे दशानन, ये ये आपका बहुव्रीहि होगा या ये द्विगु होगा, क्योंकि दशानन मीन्स दश आनन का ग्रुप भी तो है दशानन, तो ये क्या ये द्विगु होगा? नहीं, आ, ये इसलिए नहीं होगा क्योंकि इसका एक अन्य मीनिंग निकल रहा है, वो है आप लोगों का रावण, तो इसलिए क्या होगा, ये रावण इसका मीनिंग निकल रहा है, इसलिए इसे हम बहुव्रीहि में ही रखेंगे, ठीक है। अब एक है आप लोगों का तिल पापड़ी। चलिए अब आप लोगों के लिए थोड़ा सा टेस्ट ले लेते हैं आप लोगों का तिल पापड़ी। अच्छा, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, मैं आप लोगों को एक दे देता हूँ। ये है आपका पादप। पादप वर्ड को आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है, देखते हैं कितने लोग इसको सही लिख पाते हैं। पादप वर्ड को आप लोगों को बताना है कि इसमें कौन सा समास है, ठीक है। अब चलिए आगे चलते हैं। तिल पापड़ी, तिल पापड़ी का मतलब क्या है, तिल से बनी हुई पापड़ी। तो से आ गया तो सीधे सीधे आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि ये कौन सा है आपका तत्पुरुष समास है। अब एक है आपका दया सागर। दया सागर, दया सागर मीन्स दया के सागर। यहाँ पे क्या हो गया आपका, दया के सागर या दया का सागर, तो ये हो गया आपका षष्ठी तत्पुरुष। दानवीर, ये भी आपका आ, हो गया है। दानवीर मीन्स दान में वीर। और देश विदेश, आपको ये बताना है कि देश विदेश, देश विदेश जो है वो किस में आएगा आपका, देश विदेश। तो हाइफन से आप लोगों को पता ही चल गया होगा कि हाइफन आया है, देश और विदेश की बात हो रही है, तो यहाँ पे द्वंद्व समास। ध्यान दीजिएगा कि अगर और का सेंस आता है तो द्वंद्व समास ही होता है। चलिए नेक्स्ट उसमें देख लेते हैं धनहीन। यहाँ पे आप लोगों को बताना है कि धनहीन जो है वो कौन सा समास है। धनहीन, धन से हीन, तो आप लोग फिर समझ में आ गया होगा। अगर का, के, की, से इस तरह के शब्द आते हैं तो आपका तत्पुरुष ही होता है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर तत्पुरुष के अंदर वाला पूछ लिया जाए कि तत्पुरुष का पार्ट पूछ लिया जाए कि तत्पुरुष का कौन सा पार्ट है, तो ये आपका षष्ठी तत्पुरुष है, सॉरी ये पंचम तत्पुरुष आपका होगा, से से।
इसके बाद है धर्माधर्म। इस तरह का शब्द थोड़ा सा फंसा देता है कई बार, धर्माधर्म। तो धर्माधर्म देखेंगे तो इसमें दोनों वर्ड आ रहे हैं, धर्म और अधर्म। तो अगर धर्म और अधर्म तो और वर्ड आ रहा है इसमें, तो अगर और आ रहा होगा तो उसे हम क्या कहेंगे, द्वंद्व समास ही कहेंगे। नवयुवक, नव युवक। अब देखिए युवक कैसा है, नव है, नया है। तो जब विशेषता की बात आती है तो उसमें हम क्या कहते हैं, कर्मधारय। कर्मधारय समास बन जाता है वहां पे। और यहाँ पर देखिए पल पल, देखिए यहाँ पर पल पल में, इसको आप लोग बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आप लोग ज़रूर लिख लीजिए कहीं पे, इसे नोट डाउन ज़रूर कर लीजिएगा कि पल पल में कौन सा समास आएगा। ठीक है, ये है आपका, क्योंकि इसका मीनिंग निकालना होगा। पल और पल नहीं बोल रहे हैं हम, हम बोल रहे हैं हर पल। इसका सेंस जो और निकल के आता है वो हर पल होता है ना, तो हाइफन से कहीं आप कंफ्यूज ना हो जाए, इसमें आपको ध्यान रखना है। तो ये है आपका अव्ययी भाव समास। अब इसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि अव्ययी भाव समास अगर आप लोगों को निकालना है तो आप सारे समास से उसका कंपैरिजन कर डालिए, तो अगर वो कोई सा नहीं निकलता तो वो आपका अव्ययी भाव समास ही निकलेगा। नेक्स्ट है आपका पीताम्बर, बहुत इजी वर्ड है पीताम्बर। पीताम्बर में आप लोगों का कौन सा है, पीला है अंबर जिसका, उस, उन्हें क्या कहा जाता है, श्री कृष्ण। तो ये आपका क्या हो जाएगा, बहुव्रीहि। <clears throat> बहुव्रीहि समास इसको हम लोग कहेंगे। फिर से पल पल की के साथ में ही मैं इसे भी लिख लेता हूँ, यहीं पर लिख लेता हूँ बीच में। तो हर बार, सॉरी, आप लोगों के लिए जो समास था वो था आप लोगों के लिए बार बार। तो बार बार का जो सेंस होता है वो क्या होता है, हर बार होता है, बार और बार नहीं होता है। तो इसलिए ये भी क्या है आप लोगों का अव्ययी समा भाव समास का है। तो अव्ययी भाव का आप लोग इस तरह के कुछ जो एग्जाम्पल है उन्हें ज़रूर लिख लीजिए, क्योंकि आप लोगों को इसमें दिक्कत ना आए ये, क्योंकि थोड़ा बहुत कंफ्यूजन करता है अव्ययी भाव समास। अव्ययी भाव समास में का एक उदाहरण जो है उसे आप लोगों को याद रख लेना है, वो भी आपका है यथा शक्ति। यथाशक्ति मीन्स शक्ति के अनुसार, और क्योंकि हम शक्ति के अनुसार बोल रहे हैं तो यहाँ पे के आ रहा है, तो हम इस हिसाब से हमें तत्पुरुष कहीं दिमाग में आ सकता है, लेकिन आप लोगों को ध्यान रखना है शक्ति के अनुसार में क्या है आप लोगों का अव्ययी भाव समास है।
अब आपको हिंदी की क्लास तो कहीं पढ़ानी है नहीं, आपको एग्ज़ाम क्लियर करना है अपना, ठीक है, और जॉब पानी है, तो उसके लिए आप लोगों को थोड़ा बहुत शॉर्टकट्स तो पता होनी चाहिए, क्योंकि हर चीज़ को आ, समझा भी नहीं जा सकता है। अब आ, इसलिए आ, थोड़े बहुत शॉर्टकट लेके अगर आप पार निकल जाते हैं तो बहुत अच्छा, फिर तो आपको जॉब ही करनी है। लास्ट में आप लोगों का विद्यार्थी, विद्यार्थी जो विद्यार्थी है उसमें कौन सा आपका षष्ठी तत्पुरुष है। तो तत्पुरुष वगैरह ये जो समास और संधि की जो क्लास है, होपफुली आप लोगों ने वो क्लास पूरी देखी होगी। अगर वो क्लास आप लोगों ने देखी है तो आप लोगों को दिक्कत नहीं आ रही होगी। तो मिलते हैं कल, संधि की प्रैक्टिस करते हैं और फिर बाकी जो भी आप लोगों को लगे, जिस जो भी क्लास आपको चाहिए होगी वो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।